तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 10 का साइंस का दूसरा चैप्टर, जिसका नाम है अम्ल क्षारक और लवण। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा है पहला चैप्टर जिसका नाम था रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, और उसमें हम लोगों ने द्विविस्थापन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, विकृत गंधिता, ये सब हम लोगों ने जाना था। तो अब दूसरा चैप्टर में पहला हम देखेंगे सूचक। अम्ल क्षार तो आपको बता ही दिए थे फर्स्ट चैप्टर में सूचक। अब इंडिकेटर क्या होता है, इंडिकेटर किसे कह सकते हैं? तो ये एक ये ऐसा रासायनिक पदार्थ होता है जो हमें किसी पदार्थ के अम्लीय, क्षारीय या उदासीन होने की सूचना देता है। यानी ये सूचक ऐसा पदार्थ होता है जिसको अगर हम अम्ल में डुबोएंगे तो वो अम्ल का बता देगा कि हाँ ये अम्ल है, ये क्षार है और ये उदासीन है, तो उसी को ही सूचक कहते हैं। अब सूचक कौन कौन सा चीज़ सूचक हो सकता है, तो उदाहरण देख सकते हैं। उदाहरण है litmus paper, methyl orange, phenolphthalein आदि सूचक है। और भी सूचक हो सकते हैं। तो अब यहाँ आप देख सकते हैं आ गया अम्ल एवं क्षारक की धातु के साथ अभिक्रिया, यानी अम्ल और क्षार को जब धातु के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो क्या होता है। अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस बनाता है। यानी अम्ल जो है वो धातु के साथ जब भी क्रिया करेगा, धातु चाहे जो भी चीज़ हो जाएगा, सोडियम भी हो, धातु है, लोहा भी धातु है, ये सब के साथ जब भी अभिक्रिया करेगा तो वो क्या करेगा, अम्ल और धातु जब मिलाएंगे तो वो लवण और हाइड्रोजन गैस का निर्माण करेगा। आप ये देख सकते हैं जब एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को जिंक के साथ मिलाए, जस्ता के साथ मिलाए, तो जिंक क्लोर Z N C L two बना और उसके बाद हाइड्रोजन रिलीज हुआ। उसी तरह H two S O four को जिंक के साथ जब मिलाया तो Z N S O four बना और हाइड्रोजन यहाँ अलग हो गया, यानी रिलीज हुआ। इसी तरह H two S O four को मैग्नीशियम के साथ जब मिलाए M G S O four बना और एच टू अलग से हुआ। तो इसी तरह से अब आगे देखते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड जस्ता के साथ अभिक्रिया करके सोडियम जिंकेट एवं हाइड्रोजन गैस बनाता है। क्या कर रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड जब जस्ता के साथ अभिक्रिया कराते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड को तो वो जिंकेट और हाइड्रोजन गैस बनाता है। इस प्रकार की अभिक्रिया सभी धातुओं के साथ संभव नहीं है, यानी जितने भी धातु है सबके साथ ये अभिक्रिया संभव नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं एन ए ओ एच और जिंक को जब ये आपस में मिलाया तो N A two Z N O two बना और उसके बाद हाइड्रोजन रिलीज हुआ। अब आगे देखते हैं, आगे है अम्ल एवं क्षारक के बीच अभिक्रिया, यानी अम्ल और क्षारक के बीच अभिक्रिया होगा तो क्या होगा, तो अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण और जल बनता है। यानी जब हम अम्ल और क्षारक को अभिक्रिया कराते हैं, रिएक्शन कराते हैं आपस में, तो इसके फलस्वरूप लवण बनता है पहले, उसके बाद जल बनता है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। जब देख सकते हैं एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को एन ए ओ एच के साथ जब मिलाया तो एन ए सी एल बना और उसके बाद एच टू ओ यानी जल बना।
सोडियम क्लोराइड और जल बन गया। इस तरह से और एक दो एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं। उसके बाद अगला है अम्लों के साथ धात्विक ऑक्साइडों की अभिक्रिया। अम्ल के साथ जब धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया कराते हैं तो क्या होता है? अम्लों के साथ धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। यहाँ भी वही हुआ कि अम्ल के साथ जब धात्विक ऑक्साइड को अभिक्रिया कराएंगे तो यहाँ भी लवण और जल ही निर्माण होगा। इस प्रकार धातु का ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति का होता है, यानी धातु का जो ऑक्साइड होगा वो क्षारीय होगा, यानी वो कड़वा होगा। देख सकते हैं अम्ल और धातु ऑक्साइड जब मिलाए तो लवण और जल का निर्माण हुआ। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये देख सकते हैं एच सी एल को जब कॉपर ऑक्साइड के साथ मिलाए तो कॉपर क्लोराइड और एच टू ओ का निर्माण हुआ। इस तरह से आगे है क्षारक के साथ वो धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया, जो धात धातु नहीं है वो धातु है, उसके साथ उसके ऑक्साइड के साथ जब अभिक्रिया कराएंगे तो क्या होगा? क्षारक के साथ अधात्विक ऑक्साइड अभिक्रिया करके लवण और जल बनाता है। सब जगह वही लवण और जल बन रहा है। क्षारक और धातु ऑक्साइड जब मिलाए तो लवण बना, उसके बाद जल का निर्माण हुआ। सी ए ओ एच का होल टू और सी ओ टू जब मिलाए तो C A C O three plus H two O का निर्माण हुआ। इस प्रकार अधातु के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं। क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन देख सकते हैं। क्वेश्चन है पीतल एवं तांबे के बर्तन में दही एवं खट्टे पदार्थ को क्यों नहीं रखने चाहिए? ये भी बी आई बहुत बार पूछा गया है ये एग्जाम में, तो इसीलिए इसे जरूर पढ़ लें। यानी पीतल और तांबा के बर्तन में हम दही या खट्टे पदार्थ जैसे नींबू का रस हो गया, संतरा का रस हो गया, ये सबको क्यों नहीं रखना चाहिए पीतल और तांबे के बर्तन में? क्या नुकसान है या क्या फ़ायदा है? तो इससे नुकसान ही होता है। आप यहाँ देख सकते हैं दही एवं खट्टे पदार्थों में अम्ल पाया जाता है, यानी खट्टा पदार्थ जितना होता है उसमें अम्ल पाया जाता है। अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके उन्हें नष्ट कर देते हैं, तो अम्ल जिस धातु के साथ अभिक्रिया करके उन्हें बर्बाद कर देता है, इसलिए पीतल एवं तांबे के बर्तन में दही अथवा खट्टे पदार्थों को नहीं रखना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन है धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होने पर सामान्यतः कौन सी गैस निकलती है? एक उदाहरण द्वारा समझाइए। इस गैस की उपस्थिति की जांच आप कैसे करेंगे? धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होने पर सामान्यतः हाइड्रोजन गैस बनती है, यानी जब धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया कराएंगे तो क्या निर्माण होगा? हाइड्रोजन गैस का निर्माण होगा। तो उदाहरण देख सकते हैं, उदाहरण है दानेदार जिंक के टुकड़े पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से हाइड्रोजन गैस बनती है। यानी जब दानेदार जिंक का टुकड़ा लेते हैं और उसको क्या कहते हैं, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में जब डुबोते हैं तो उससे हाइड्रोजन गैस का निर्माण होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि मेले वगैरह में गुब्बारा में हाइड्रोजन गैस जब भरा जाता है तो वो ऊपर की ओर उड़ता है, क्योंकि वो बहुत ही हल्का होता है हाइड्रोजन गैस। आप यहाँ वही देख सकते हैं जिंक और H two S O four जब मिलाए तो जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट बना, Z N S O four बना और उसके बाद एच टू हाइड्रोजन अलग हो गया।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वही यहाँ पे शो किया है। जब आप देख सकते हैं इस चित्र में दिखाया गया है कि एक स्टैंड लिया गया है और स्टैंड में एक परखनली लगा दिया गया है। ये देख सकते हैं इस परखनली में हाइड्रोजन, इस परखनली में सबसे पहले तनु सल्फ्यूरिक अम्ल को रखा गया है और उसमें दानेदार जिंक के टुकड़ा को जब डाला गया तो हाइड्रोजन गैस ये बुलबुले के रूप में उत्पन्न होना शुरू हो गया। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं जब इसे एक कॉर्क की सहायता से इसे कंप्रेस करके यहाँ से इस पाइप के ज़रिए जब पानी में इसे निकाला गया तो ये देख सकते हैं ये बुलबुले के रूप में ये ऊपर निकलने लगा, जो कि हाइड्रोजन गैस का बुलबुला था। और जब इसके सामने ये बुलबुला के सामने जब हम जलती हुई मोमबत्ती को ले जाते हैं, जलती हुई मोमबत्ती को जब ले जाते हैं तो ये फट-फट की ध्वनि के साथ आवाज़ करते हुए जलेगा। और ये इसमें जो पानी में है साबुन का ये विलयन है, यानी साबुन का फेन जो हम कहते हैं, साबुन को पानी के साथ मिक्स करके इसमें रखा गया है। तो इस तरह से आप इस एक्सपेरिमेंट को कर सकते हैं। तो आगे है गैस की उपस्थिति की जांच। क्वेश्चन में ही था गैस की उपस्थिति की जांच कैसे करेंगे। तो इसके पास एक जलती हुई मोमबत्ती लाने पर यह फटफट की ध्वनि के साथ जलता है, यही इसकी उपस्थिति की जांच है। वही जो हम बताए ऊपर में सेम वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अब आगे देखते हैं, आगे है सभी अम्लों एवं क्षारकों में समानता है, यानी अम्ल और क्षारक के बीच क्या समानता है। सभी अम्लों में एच प्लस आयन होता है, इसी कारण इसका गुणधर्म अम्लीय होता है, जबकि सभी क्षारक में के जलीय विलयन में ओ एच माइनस का आयन होता है, जिसके चलते इसका गुण क्षारकीय हो जाता है। यानी अम्ल कब होगा, जब उसका आयन एच प्लस होगा, अम्ल में वो प्रकृति जो होता है उसका एच प्लस आयन होगा और ओ एच माइनस जब होगा तो वो क्षारीय हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखते हैं, देख सकते हैं एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को जब विखंडन किया तो एच प्लस और क्लोरीन माइनस का ये दिया है। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और इसे अपने मित्रों में शेयर भी कर दें, जिससे कि सभी इसे पढ़ के एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे नंबर ला सके।